नैनीताल हाईकोर्ट ने बुधवार को एक अहम फैसले में uttar pradesh के बाहुबली नेता डीपी Yadav को भाटी हत्याकांड मामले में बाइज्जत बरी कर दिया है। कोर्ट ने CBI कोर्ट के साल 2015 के फैसले को पलटते हुए डीपी Yadav को बरी किया। CBI कोर्ट ने Yadav को दादरी के विधायक रहे महेंद्र भाटी की हत्या के मामले में दोषी मानकर आजीवन कारावास की सजा दी थी। uttar pradesh का था बेहद चर्चित मामला। जी हां, uttar pradesh का यह बेहद चर्चित मामला था जब सांसद रहे डीपी Yadav पर उनके राजनीतिक गुरु महेंद्र भाटी की हत्या का आरोप लगा था। 13 सितंबर उन्नीस सौ बयानवे को दादरी में रेलवे स्टेशन में विधायक महेंद्र भाटी की गोली मारकर, गोलियों से भूनकर हत्या कर दी गई थी। डीपी Yadav को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। मामले में पूर्व सांसद धर्मपाल Yadav, परनीत भाटी, करण Yadav और पाल सिंह को आरोपी बनाया गया था। 15 फरवरी 2015 को कोर्ट ने डीपी Yadav को आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। तब से वो देहरादून जेल में था। इस मामले में हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही थी और इस साल कोर्ट ने डीपी Yadav को स्वास्थ्य संबंधी कारणों से 3 बार शॉर्ट टर्म बेल मिल चुकी थी। अन्य आरोपियों की सजा पर अभी निर्णय नहीं आया है। Yadav फिलहाल अंतरिम जमानत पर चल रहे हैं। तो करण Yadav को भी शॉर्ट टर्म बेल मिली है। पिछले महीने नैनीताल हाई कोर्ट ने गाजियाबाद के विधायक महेंद्र भाटी हत्याकांड के आरोप में आजीवन कारावास की सजा काट रहे करण Yadav को 1 महीने की शॉर्ट टर्म बेल दी थी। मुख्य न्यायाधीश आर एस चौहान और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा की खंडपीठ के समक्ष फैसले की सुनवाई हुई थी।